Chandigarh के Sector 10 हाउस नंबर 575 में हुए ब्लास्ट मामले में लगातार कई खुलासे सामने आ रहे हैं। हालांकि इसमें Chandigarh पुलिस के साथ साथ अब जो एजेंसीज हैं वो भी काम कर रही हैं, दिल्ली पुलिस भी इसमें पूरी इन्वेस्टिगेशन कर रही है और कई एजेंसियों के साथ साथ, क्योंकि इसमें कई चीज़ें जो कनेक्शन है वो सामने आ रहे हैं। अभी एक पोस्ट जो है जो गैंगस्टर की तरफ से जो विदेश में बैठे हैं, क्योंकि विदेश में बैठे गैंगस्टर के भी कनेक्शन इसमें सामने आ रहे हैं। एक जो पोस्ट आई है, हालांकि News18 उसकी पुष्टि नहीं करता, लेकिन जो पोस्ट में साफ तौर पर लिखा गया है कि 1986 में जो नकोदर गोलीकांड हुआ था उसका हमने बदला लिया है। और बड़ी हैरानी की बात यह है कि उस समय जो अभी तक जानकारी मिली है कि जो यहाँ पर रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर रहते थे किराए पे, हालांकि अब नहीं रहते, वो उस समय के वहां पर पुलिस ऑफिसर रहे थे। तो कहीं ना कहीं दुश्मनी, किसी गैंगस्टर्स की आपसी दुश्मनी, इस एंगल से भी पुलिस काम कर रही है। और एक बहुत ही कह सकते हैं कि एक बड़ा कनेक्शन, क्योंकि 2023 में जो एफआईआर हुई थी, FIR number 18 state special operation cell ने यहां पर एफआईआर की थी और दो लोगों को इसमें गिरफ्तार किया था जो इसी कोठी पर, यानी कि 2023 में भी इसी कोठी पर अटैक करने की प्लानिंग कर रहे थे। और इसी पार्क में बैठ के, यानी कि जो अभी तक पुलिस ने जानकारी दी है कि इसी पार्क में बैठ के पूरी रैकी की जा रही थी, लेकिन अटैक से पहले ही मोहाली पुलिस ने इनको गिरफ्तार कर लिया था। हालांकि वो लोग जेल में हैं और दोबारा से इसी कोठी पर अटैक करने पहुंचे जो दो बदमाश थे। वो सारी चीजों को एंगल पुलिस जोड़कर अब इसमें काम कर रही है कि आखिर जो विदेश में बैठे गैंगस्टर हैं उनका ये काम हो सकता है, क्योंकि अभी कहीं ना कहीं जो पुलिस को पुलिस को क्लू मिले हैं, जो ऑटो ड्राइवर जिस ऑटो में वो आए थे वो ऑटो ड्राइवर काबू कर लिया गया है। ऑटो ड्राइवर से जो पूछताछ में सामने आया है कि किस तरह से उनको Sector 43 बस स्टैंड, जहां से पंजाब से बसें आती हैं, जम्मू कश्मीर से बसें आती हैं, हिमाचल से बसें आती हैं, लोकल बसें चलती है, वहां पर वो आए थे, जिनकी सीसीटीवी फुटेज भी सामने आई है। वहां से वो आए थे, उन्होंने ऑटो हायर किया Sector 43 बस स्टैंड से होते हुए अटावा चौक, अटावा चौक से होते हुए किसान भवन, किसान भवन से होते हुए सेक्टर 17 मटका चौक, सेक्टर 17 मटका चौक से होते हुए Sector 10, और ये पॉश एरिया है, यानी कह सकते हैं कि पूरी प्लानिंग के तहत, पूरी रैकी के तहत इस पूरी जो वारदात को अंजाम दिया गया था। और इसी बता दें कि इसी रोड से वो यहां से फरार हुए। जो सीसीटीवी आई है बिल्कुल इसी जगह जो ऑटो, ऑटो लेकर भागते हुए नजर आ रहे हैं, और इसी साइड, यानी कह सकते हैं कि इसी साइड बिल्कुल बाहर का जो रोड जा रहा है इसी साइड वो भागे हैं। और आगे जाके जो ऑटो ड्राइवर की स्टेटमेंट है कि वो आगे जाके थोड़ी दूरी पर वो उतरकर वहां से फरार हो गए थे। उसके बाद मुझे नहीं पता कि वो कहां गए, किसके साथ थे, कौन उनको लेने आया था, लेकिन ऑटो ड्राइवर ने कई ऐसे क्लू दिए हैं जो कि पुलिस उस एंगल पर काम कर रही है। ऑटो ड्राइवर जरूर ये कहता नजर आ रहा है कि मुझे नहीं पता था कि वो कौन है। जब यहाँ पर ब्लास्ट हुआ उन्होंने भागम भाग करी तो मैं काफी डर गया था। ये जो स्टेटमेंट है, हालांकि पुलिस लगातार इसमें इन्वेस्टिगेशन जरूर कर रही है, लेकिन कई चीजों पर पुलिस के साथ साथ अब हर जो एजेंसीज हैं वो काम कर रही है, क्योंकि एक बड़ा, कह सकते हैं कि बड़ा अटैक है। राहत की बात जरूर है कि इसमें कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन किस तरह से उस, उन्होंने पूरी रैकी की, किस तरह से उन्होंने पूरा इस एरिया को रैकी करने के बाद इस वारदात को अंजाम दिया और वारदात को अंजाम देके बहुत ही आराम से यहां से फरार हो गए।